और बद्दर प्रदेश विधास सभा में नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग के बयान पर केंद्रे मंत्री जोतिरादित्य सिंधिया ने प्रतिकरिया दी है उन्होंने कहा कि सिंधिया परिवार की मंचा एक सेवक के रूप में जनता का विकास और उसकी सेवा करने की रही है और मैंने इसी मंचा से पिछले 20 सालों से एक काम किया है उसी तरह ग्वालियर की जनता की आश्विरवाद से काम करने की कोशिश करूँगा आपको बता दे कि दो दिन पहले ग्वालियर पहुंचे नेता पृतिपक्षी डॉक्टर गोविल सिंग ने जोतिरादेतिया सिंध्या के मुख्यमंतरी बनने की इच्छा जाहे की थी देखिए मैं और जो जो लोग इस परिवार को करीबी से जानते हैं चाहे कॉंग्रस में रहे हो चाहे बीजे पी में रहे हो चाहे मेरी दादी रहे हो चाहे मेरे पूजे पिताजी रहे हो चाहे मैं रहू हमारी एक ही मन्शा है एक ही सोच है एक ही विचारधारा है और वो है ज जनता का विकास जनता की सेवा और एक सेवक के रूप में कार्य करने की और उसी मन्शा के साथ पिछले 20 वर्ष मैंने कार्य किया है और आप लोगों के आशिरवाद और गॉलियर की जनता के आशिरवाद से उसी तरह जीवन के आखरी सास्तक में कार्य करने की कोशिश